सूर्य trataka जो भी साधक सिद्ध कर लेता है, वह महाकाली का जब साक्षात्कार करता है तो महाकाली से निकलने वाली ऊर्जाओं को वह साधक सहन कर सकता है, क्योंकि माँ काली का तेज सूर्य से भी कई गुना बड़ा होता है। पर अगर हम trataka साधना को सिद्ध कर लें, जिसे हम सूर्य trataka साधना कहते हैं, तो यह trataka साधना साधक के अंदर इतनी क्षमता तो विकसित करती है कि वह जब माँ काली का साक्षात दर्शन करेगा तो उसकी आंखें उस शक्ति को, उस तेज को, उस प्रकाश को सहन कर सकेगी। trataka की क्षमता से साधक इस तरह के स्तर पर पहुंच जाता है कि साक्षात देवी देवता, पिशाच, कर्ण पिशाच, पिशाचिनी, ऐसी चीज़ों को जब साक्षात देखता है तो उनकी शक्ति का असर साधक को सीधे नहीं होता है। साधक की आंखें मजबूत हो जाती हैं, क्योंकि सूर्य trataka इस तरह का trataka होता है जिसके अंदर साधक को सबसे ज़्यादा तेज की प्राप्ति होती है। तेज का एक अर्थ होता है ऊर्जा प्राप्त करना। जब साधक के नेत्रों में अत्यधिक ऊर्जा बढ़ जाती है तो उसके अंदर अत्यधिक सम्मोहन शक्ति प्राप्त हो जाती है। साधक के नेत्र तीव्र हो जाते हैं, शक्ति उग्र हो जाती है, जिससे साधक सूर्य trataka के द्वारा कई लाभ ले सकता है। सूर्य trataka सिद्ध हो जाने के बाद साधक को समाधि की अवस्था प्राप्त होने लग जाती है। पर इस चीज़ का ध्यान रखना होता है कि सूर्य trataka सिर्फ गुरु के मार्गदर्शन में ही करना चाहिए, क्योंकि ये सबसे उत्तम और सबसे उग्र trataka माना जाता है। इसकी अनुमति गुरु से प्राप्त करने के बाद अपनी क्षमता के अनुसार सीखना चाहिए, समझना चाहिए, तभी सूर्य trataka का लाभ ले सकेंगे। सूर्य trataka सबसे उत्तम trataka माना जाता है। प्राचीन ऋषि मुनि ज़्यादातर सूर्य trataka पे अभ्यास करते थे, क्योंकि वह तेज की प्राप्ति करते थे। इसीलिए साधक को समझना होगा कि सूर्य trataka सहज नहीं है कि सिर्फ सूर्य को देखने लग गए और देखना मात्र trataka हो गया। इसमें कई रहस्य वाली चीज़ें होती हैं जो सिर्फ गुरु ही बता सकता है, वह किसी किताब में या किसी वीडियो में नहीं मिलेगी। अगर सूर्य trataka कर लोगे तो तुम आध्यात्मिक जीवन में अपने शरीर की शुद्धि भी कर सकोगे, मन की शुद्धि कर सकोगे, आँखों में तेज की प्राप्ति कर सकोगे, उसी के साथ साथ तुम अपने आध्यात्मिक जीवन में पूर्ण सफल हो सकोगे। शिवम।